नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel learn math easily में। आज के वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट theorem प्रूफ करने जा रहे हैं, जहां पर हम ये कह रहे हैं R is an integral domain if and only if R X is an integral domain. R X से मतलब है हमारा polynomial ring over a ring R. तो इसका जो प्रूफ है वो बहुत ज़्यादा सिंपल है, बस ज़रूरी ये है इसके प्रूफ को समझने के लिए कि इससे जो पिछला theorem है जहाँ पर हम बात कर रहे हैं product of degrees of polynomials की, वो आपको अच्छे से क्लियर हो। यानी कि आज के वीडियो को समझने के लिए ज़रूरी ये है कि आपको इसका जो पिछला वीडियो है जहाँ पर हम दो पॉलिनोमियल्स के प्रोडक्ट की डिग्रीज की बात कर रहे हैं, वो आपको अच्छे से क्लियर होना चाहिए। इसकी जो theorem है उसको ही मैंने यहाँ पर theorem की जो स्टेटमेंट है उसी को मैंने यहाँ पर एज अ हेडिंग यूज़ करा है, तो उसको मैं रीराइट कर लेती हूँ यहाँ पर। R is an integral domain if and only if R X is an integral domain. तो चलिए शुरू करते हैं इसके प्रूफ से। Suppose R X is an integral domain. Suppose R X जो है वो एक Integral Domain है। आप क्या देखते हो कि आर जो है वो Rx का सबसेट है। हम Polynomial Ring की स्टार्टिंग से ही वाला कॉन्सेप्ट डिस्कस करते आ रहे हैं कि आर जो है वो Rx का सबसेट है। अगर हमारे पास में कोई भी एक Integral Domain होता है तो उसका सबसेट जो है वो हमेशा ही Integral Domain होगा, और अगर Rx Integral Domain है तो उसका जो सबसेट है आर वो भी एक Integral Domain होगा। Therefore R is an integral domain. तो ये वाला जो पार्ट है वो यहीं पे कंप्लीट हो गया। अब हम इसका कन्वर्स पार्ट जो है वो डिस्कस करते हैं। Suppose R is an integral domain. Suppose R जो है वो एक Integral Domain है। इसका मतलब क्या हुआ, R is commutative and R does not have zero divisors. इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हमारे पास में A नॉन ज़ीरो है, B नॉन ज़ीरो है, तो इसका मतलब इनका जो प्रोडक्ट है वो भी हमारे पास हमेशा ही नॉन ज़ीरो होगा, क्योंकि इसका ज़ीरो डिवाइज़र एग्जिस्ट नहीं करता है रिंग आर का। अब हमारे पास में आर कॉम्यूटेटिव है, इसका मतलब क्या हुआ, Rx is commutative ये चीज़ हम पहले ही कर चुके हैं कि अगर हमारे पास में रिंग कॉम्यूटेटिव है तो उस पर बेस जो Polynomial Ring होगी वो भी कॉम्यूटेटिव होगी, तो आर एक्स कॉम्यूटेटिव हो गया। अब हमें सिर्फ ये प्रूव करना है, now to prove, now to prove R X does not have, does not have zero divisors. अगर हम कोई भी दो एलिमेंट्स ले लेते हैं आर एक्स के, अगर वो नॉन ज़ीरो है तो उनका जो प्रोडक्ट है वो भी नॉन ज़ीरो होना चाहिए। तो हम ले लेते हैं let f x not equal to zero, g x not equal to zero belongs to R X. हम एफ एक्स और जी एक्स जो हैं वो कोई भी दो पॉलिनोमियल्स दे रहे हैं आर एक्स आर के, यानी वो आर एक्स के दो एलिमेंट्स हैं। हमारे पास में f x into g x, हमारे पास में जब आर Integral Domain होता है ऐसे केस में हमारे पास में degree of f x into g x क्या होती है, is equal to degree of f x plus degree of g x, which is equal to, suppose degree of f x जो है वो है एम और डिग्री ऑफ जी एक्स जो है वो है एन। तो हमारे पास में degree of f x into g x हमारे पास में क्या आ गई, m plus n. Therefore हमारे पास में degree of f x plus g x जो है, अगर वो कोई भी एक इंटीजर आ जाती है not equal to zero, therefore हमें क्या मिल गया, f x into g x जो है वो नॉन जीरो पॉलिनोमियल मिल गया हमको यहाँ पर। Therefore R X is an integral domain, क्योंकि हमारे पास में एफ एक्स और जी एक्स जो थे वो आर्बिट्ररी नॉन जीरो एलिमेंट थे आर एक्स के। इसका मतलब हम कोई भी नॉन जीरो एलिमेंट्स लेंगे उनका जो प्रोडक्ट आएगा वो हमेशा ही नॉन जीरो होगा। इसके बीच में एक और लाइन लिख देती हूँ, लास्ट में लिख लूँगी, therefore R X does not have, does not have zero divisors. तो आर एक्स के जीरो डिवाइजर्स एग्जिस्ट नहीं करेंगे, therefore R X is an integral domain. क्योंकि हमारे पास में कोई भी रिंग जो है वो Integral Domain कब होती है, जब हमारे पास में वो कॉम्यूटेटिव हो और उसका जीरो डिवाइजर एग्जिस्ट नहीं करना चाहिए। कॉम्यूटेटिव वाला पार्ट हम पहले ही प्रूव कर चुके हैं और इसका जीरो डिवाइजर्स एग्जिस्ट नहीं करते हैं। देयरफॉर आर एक्स जो है वो हमारे पास में Integral Domain आ जाता है। तो इस तरह से हमारे पास में ये जो if and only if condition है वो यहीं पे कंप्लीट हो जाती है।
नेक्स्ट वीडियो में हम एक और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम डिस्कस करने वाले हैं, जहां पर हम ये कह रहे हैं कि अगर हमारे पास में एफ जो है वो फील्ड है तो हमारे पास में उस पर ऑपरेट होने वाली जो Polynomial Ring है, यानी F X over a field F is an Euclidean domain. आप ये ध्यान रखिए, जो सेक्शन चल रहा है अभी तक वो हमारे पास में वो है Euclidean Domain का, और इस पर बेस्ड जो भी रिजल्ट्स हैं वो सब के सब यहाँ पर यूज़ होने वाले हैं। तो आपको ये जो Euclidean Domain का कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से क्लियर होना चाहिए। आपको ये जो चीज़ है वो भूलनी नहीं है, क्योंकि जो सेक्शन आपका चल रहा है वो यही है, और जो जो चीज़ें आपने अब तक यहाँ पर करी है ring theory में, अब तक आपने जो करी है वो सब की सब आपको यहाँ पर रिकॉल करनी होगी, चाहे वो प्राइम आइडियल हो, मैक्सिमल आइडियल हो, सेक्शन टू के कॉन्सेप्ट्स हो, ring theory के फर्स्ट सेक्शन के कॉन्सेप्ट्स हों, वो सब यहाँ पर कहीं ना कहीं इस्तेमाल होने वाले हैं। क्योंकि अब हमारे पास में जो पिक्चर है, सबसे पहले वो एक रिंग हुआ करती थी और अब हम उसका एक बड़ा सा सुपरसेट कंसिडर कर रहे हैं, वो भी एक रिंग है, वो है रिंग ऑफ पॉलिनॉमियल्स। तो जो जो चीज़ें हमने यहाँ पर यूज़ करी हैं उन सब का इस्तेमाल कहीं ना कहीं यहाँ पर भी होने वाला है, चाहे वो हमारे पास में सबरिंग का कॉन्सेप्ट हो, कोशेंट रिंग का कॉन्सेप्ट हो, maximal ideal, prime ideal, principal ideal, ये सब चीज़ें यहाँ पर भी यूज़ होने वाली हैं। तो इस तरह से आज का ये जो वीडियो है वो यहीं पे कंप्लीट होता है। Thank you so much for watching this.